हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और स्वादिष्ट रेसिपी। इस रेसिपी को आप बच्चों के टिफ़िन में भी डाल सकती हैं। आज हम ब्रेड से बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और स्वादिष्ट रेसिपी बनाएंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। जब आप एक बार बना लेंगी ना, बोलेंगे हाँ सच में इस ब्रेड का एकदम टेस्टी रेसिपी है। तो चलिए बिना देर किए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे, चैनल पे यदि आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। एक कटोरी चावल का आटा ले लेंगे और इसमें दो कटोरी के करीब हम पानी डाल देंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस दो ही कटोरी डालना है और अच्छे से इसको मिक्स करना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसमें गांठें ना पड़े। अच्छे से मिक्स कर देंगे। ठंडा पानी ही डालना है, नॉर्मल जो होता है ना वही डालना है। अच्छे से इसको घोल के हम रख लेंगे और इधर हम फिर थोड़ा सा दही डाल देंगे। एक कलछी के करीब दही डाल देना है। दही खट्टा नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, दही ताज़ी होनी चाहिए। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जितनी ताज़ी दही होगी ना उतना ही टेस्ट अच्छा आएगा। इसको भी दो तीन बार इसी में मिक्स कर देंगे, ज़्यादा नहीं मिलाना है। और इसमें हम लाल मिर्च डाल देंगे, सूखी हुई लाल मिर्च को तोड़ के डाल देंगे ताकि देखने में भी सुंदर लगे। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकती हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि लाल मिर्च ही डालना है। कुछ हम इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे और इसको हम ऐसे ही चला लेंगे। और इसमें हम तीन या चार ब्रेड डाल देंगे। आप जितना भी बनाना सक बना सकती हैं अपने हिसाब से क्वांटिटी डाल दीजिए। तीन चार ब्रेड डाल के अच्छे से इसको हम तोड़ देंगे टुकड़ों में, या नहीं तो ऐसे ही डाल के कुछ देर के लिए तीन चार मिनट के लिए ढक के इसको छोड़ देंगे ताकि ये जो ब्रेड है ना अच्छे से फूल जाए इसमें। और चारों साइड का किनारा इसका निकालना नहीं है, इसके साथ ही इसको हम ढक के कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनेगी। वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिएगा। इसमें हम अब दूसरे तरफ हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं। धनिया पत्ती को धो के कुछ काट लिए हैं इसमें और तीन चार हरी मिर्च डाल दिए हैं। आप ज़्यादा तीखा खाना चाहती हैं तो ज़्यादा डाल दीजिए। और चार पांच लहसुन की कली डाल देंगे, दो तीन टुकड़ा अदरक का डाल देंगे, टुकड़ों में काट के डाल देना है।
और एक कलछी दही डालनी है। इसमें भी ताज़ी दही ही डालनी है फ्रेंड्स। और हाँ, और इसमें एक कप के करीब हम आलू भुजिया जो होता है ना, वो डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी चटनी बनेगी फ्रेंड्स। ऐसे आप इसको तो पराठे के साथ भी खाली खा सकती हैं। अभी सर्दियों के मौसम में बना के रख दीजिए, खाते रहिएगा इसको। काला नमक डाल देंगे और भुना हुआ जीरा एक चम्मच डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी ज़्यादा भी नहीं डालेंगे, लगेगा तो बाद में डाल देंगे। देखिए चटनी हमारा बनके एकदम रेडी हो गया। बहुत ही टेस्टी चटनी है फ्रेंड्स, मैं फिर से बोल रही हूँ आपको। और ये जो फूलने के लिए ब्रेड रखे थे उसको भी जार में डाल देंगे और इसको हम पीसने की तैयारी करेंगे। इसी जार में डाल देंगे, धोना कोई ज़रूरी नहीं है। और इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। पहले नमक नहीं डाले थे, अभी डाल दिए। और इसमें हम आधा कप के करीब फिर से चावल का आटा डाल देंगे और इसको हम पीस लेंगे। देखिए हमारा पे, पेस्ट भी तैयार हो गया है। ऐसे ही पीस के आपको तैयार करनी है। इडली का घोल जैसे होता है ना, सेम वैसे ही तैयार करनी है। ना ही ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। अब इसमें बारीक कटा हुआ हम गाजर डाल देंगे। चाहे तो आप इसको कद्दूकस कर लीजिए। हम इसको कद्दूकस करके एक कप के करीब गाजर डालें और एक शिमला मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा बीट रूट भी टुकड़ों में काट के डाल देंगे और एक प्याज डाल देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार सब्जी डाल सकती हैं। हम इसमें गोभी भी थोड़ा सा डाल दिए हैं, पत्ता गोभी है, और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगेगी। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। ऐसे तो गेहूँ के आटे चाहे तो बेसन का चीला तो बना के खाती ही होंगी, लेकिन ये आज हम ब्रेड से बना रहे हैं। सबको अच्छे से मिक्स कर देना है। इसमें जो हम लाल मिर्च डाले थे, यदि आप लाल मिर्च नहीं डालना चाहती हैं तो आप इसी समय हरी मिर्च डाल दीजिए। इधर हमारा पैन भी गर्म हो गया है और इसमें हम जो घोल घोले थे उसको मीडियम टू लो फ्लेम पे डाल देंगे। हाँ, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, गैस को ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, क्योंकि हम इसमें ब्रेड डाले हैं। ब्रेड में ज़्यादा हीट नहीं चाहिए। यदि ज़्यादा गैस हम तेज़ कर देंगे तो फिर ये ऊपर और नीचे से भी कच्चा रह जाएगा, फिर अच्छे से बनेगा नहीं। गैस को एकदम कम ही रखना है। देखिए कितने अच्छे से हमारा ये पलट गया है, कोई दिक्कत ही नहीं हुआ, आराम से एकदम बन के तैयार हो गया है। क्योंकि हम ये जो घोल बनाए थे ना, बहुत अच्छे से घोल भी हमारा ये तैयार हो गया था। आप जब भी बनाएंगी ना तो इसको पाँच मिनट के लिए ब्रेड डाल के उसमें छोड़ दीजिएगा, तभी ये आपका अच्छे से बनेगा। दूसरा भी हम ऐसे ही डाल देंगे। अब तेल ज़्यादा डालने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि तेल भी ज़्यादा डालेंगे ना फिर कलछी से जो हम फैलाएंगे वो फैलेगा नहीं ठीक से।
अब दोबारा में हम भले ऊपर से थोड़ा तेल डाल सकते हैं। देखिए हमारा ये चीला एकदम गर्मा गर्म बन के रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार जब आप बना के खाएंगी ना, तभी आपको लगेगा स्वाद। हाँ, सच में ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है। आज की रेसिपी कैसी बनी है फ्रेंड्स? वीडियो अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। प्लीज़ आप लोग का सपोर्ट चाहिए। Thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।